दोस्तों अभी अभी खबर मिली है के हमारे फॉर्मर इंडियन क्रिकेट कोच रमाकांद आचरेकर जी का अब निधन हो गया है आचरेकर जी शिवाजी पर्क के दादर मुंबई में यंग क्रिकेटर्स को कोचिंग देने के लिए सरवाधिक फेमस हैं इसके अलावा इन्होंने क्रिकेट का भगवान कहे जाने वाले सचिन रमेश तैंदुलकर को भी बहुत कुछ सिखाया है रमाकांद को मुंबई क्रिकेट टीम में खेलने के लिए भी सेलेक्ट किया जा चुका है कहा जाता है कि आचरेकर सचिन के दिल के बहुत करीब थे और ऐसे में उनके चले जाने से सचिन को बहुत छती पहुँची है सचिन ने अपने रेटायर्मेंट के वक्त भी अपनी स्पीच में रमाकांद आचरेकर जी का जिक्र किया था आज रेकर ने क्रिकेट खेलना मात्र 11 वर्ष की उम्र से ही शुरू कर दिया था 1990 में इनके महान कोचिंग अंदास को देखते हुए इन्हें दुरोना चारे अवार्ड से भी नवाज आ गया इन्हें 2010 में पदमस्री सम्मान के लिए भी नॉमिनेट किया गया जो किसी भी खेल कैटिगरी में भारत के सर्वोच नागरिक पुरुसकारों में से एक है ये सम्मान इन्हें दिल्ली के रास्टपती भवन में 7 अप्रेल 2010 को उस वक्त के रास्टपती प्रतिभा पार्टिल जीने दिया था 2010 में ही इन्हें 12 फरवरी को हमारे भारत के फॉर्मर कोच गैरी कश्टन द्वारा लाइफ टाइम अच्यूमेंट का अवार्ड दिया गया दोस्तों आज 87 वर्ष की उमर में हमारे फॉर्मर इंडियन क्रिकेट कोच आच रेकर जी का निधन हो गया जिससे निश्चित रूप से सचेन रमेश तेंदुलकर को बहुत छदी पहुंची है क्योंकि ये उनके दिल के बहुत करीब थे को बदीत रूप को आच घर जाया थे जानुझल zur में और सनी you घ Commissioner झाल झाल